नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं silver sulphadiazine cream के बारे में। आज हम जानेंगे कि ये क्रीम कौन सी कैटेगरी की दवा है, इसके कौन-कौन से पॉपुलर ब्रांड नेम मार्केट में आते हैं, इस दवा का उपयोग कहां-कहां किया जाता है, इस दवा का प्रयोग किस तरह से करना चाहिए तथा साथ ही इस दवा को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तो ये सभी बातें जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपके सारे Concept क्लियर हो सके। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे नई-नई जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए यहाँ से आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों, सिल्वर सल्फाडाइजिन एक सल्फोनामाइड कैटेगरी की दवा है, जिसका उपयोग सामान्यतः स्किन burn में या यूं कहें कि किसी भी प्रकार के जलने पर किया जाता है, जिससे जलने पर स्किन इन्फेक्शन को रोका जा सके तथा घाव को समय पर ठीक किया जा सके। दोस्तों, ये क्रीम मार्केट में सिल्वर सल्फाडाइजिन व Chlorhexidine के combination में, सिल्वर sulphadiazine, Chlorhexidine, लिग्नोकेन व allantoin के combination में, वे कभी-कभी Silver nitrate व उसके combination में भी आसानी से मिल जाती है। अगर हम इसके प्रमुख ब्रांड नेम की बात करें तो वो है रैनबैक्सी की silverex cream, सन फार्मास्यूटिकल की Silverex S S D cream, Cipla की burn heal cream, Elder pharmaceutical की burn aid cream और नेस्टर फार्मास्यूटिकल की सिल्वेनेस एक्स क्रीम। दोस्तों, ये क्रीम आपके एरिया वाइज व डॉक्टर वाइज अलग-अलग ब्रांड नेम से मिलेगी। आप इसकी जेनेरिक फॉर्म भी खरीद सकते हैं। जेनेरिक फॉर्म भी उतनी ही इफेक्टिव रहती है जितनी की ब्रांडेड फॉर्म। दोस्तों, अगर हम बात करें silver sulphadiazine cream के उपयोग के बारे में तो इसका उपयोग गर्म पानी से जल जाने के कारण, आग से जल जाने के कारण, पटाखों या फिर विस्फोट से जल जाने के कारण या किसी भी गर्म वस्तु के छूने से जल जाने के कारण किया जा सकता है। इसको लगाने पर स्किन पर हो रही जलन धीरे-धीरे खत्म हो जाती है। इसका उपयोग स्किन पर जलने से स्किन इन्फेक्शन को रोकने के लिए भी किया जाता है तथा घाव को समय पर ठीक करने के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि इस दवा का प्रयोग कैसे किया जाना चाहिए। जो भी मरीज के स्किन पर जला हुआ एरिया है उस स्किन को पूरी तरीके से कवर किया जाना चाहिए तथा क्रीम की लगभग एक मिलीमीटर से लेकर दो मिलीमीटर तक की मोटी परत लगानी चाहिए। इस क्रीम को लगाते समय हमेशा साबुन से हाथ धोकर तथा स्टेराइल ग्लव्स पहनकर लगाना चाहिए। अगर ज़्यादा इमरजेंसी कंडीशन हो तो साबुन से बढ़िया हाथ धोकर भी आप इसे लगा सकते हैं।
स्टेराइल ग्लव्स पहनने से इन्फेक्शन के बढ़ने का खतरा कम हो जाता है। इस क्रीम को पूरे दिन भर घाव पर लगा रहना चाहिए तथा इसे कपड़े से साफ होने से बचाना चाहिए। इस तरीके से इसे दिन में कम से कम दो बार घाव को पूरा कवर करते हुए लगाना चाहिए। घाव पर कभी भी डॉक्टर की बिना सलाह पट्टी नहीं करनी चाहिए। अगर स्किन के जलने पर तुरंत ही इस दवा को लगाया जाता है तो इस दवा का काफ़ी अच्छा परिणाम रहता है। अगर आपके पास ये दवा नहीं हो तो जल्दी से जल्दी किसी भी ब्रांड की ये दवा आप मार्केट से लेकर लगा सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि इस दवा को लगाने से क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इसको लगाने से कभी-कभी किसी मरीजों में पर्टिकुलर एरिया में दर्द, जलन व खुजली हो सकती है। जलने वाली जगह पर निशान का बनना हो सकता है तथा अगर इसके सीवियर साइड इफ़ेक्ट दिखें तो सांस लेने में परेशानी आदि हो सकती है। इसके अलावा कोई भी साइड इफ़ेक्ट हो तो तुरंत अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं इस दवा को लगाते समय रखने वाली सावधानियों के बारे में। अगर मरीज सल्फा एंटीबायोटिक से एलर्जिक है तो कभी भी इस क्रीम का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अगर किसी मरीज में डब्ल्यूबीसी काउंट कम हो तो भी मरीज को इस क्रीम को नहीं लगाना चाहिए या फिर जब भी लगाए तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही लगाना चाहिए। लीवर डिजीज व किडनी के मरीजों को ये दवा सामान्यतः नहीं लगाने की सलाह दी जाती है। दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति की स्किन जल जाए तो क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए? देखिए, स्किन को किसी भी कपड़े से या हाथ से प्रेशर देकर नहीं दबाना चाहिए और जली हुई स्किन पर पानी व बर्फ़ का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी जानकारी silver sulphadiazine cream के बारे में। जब भी कोई दवा लें तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही लें। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे नई-नई जानकारी आपको सही समय पर मिल सके। एक बार फिर मिलते हैं एक नई दवा की जानकारी लेकर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।